यूँ जमी पर बैठकर क्यों आसमां देखता है, पंखों को खोल जमाना सिर्फ उड़ान देखता है। Hello everyone, once again welcome to Untold Concepts, India's most loved, most trusted YT channel, जहां आपको बिल्कुल रियलिस्टिक, बिल्कुल जेन्युइन, बिल्कुल क्वालिटी कॉन्सेप्ट प्रोवाइड करवाया जाता है, आपका ओवरऑल डेवलपमेंट करने का ट्राई किया जाता है। Hope you guys are absolutely fine, you guys are doing perfectly well, you guys are on the fire. आप लोग ज़बरदस्त तरीके से अपनी प्रिपरेशन कर रहे होंगे। जो भी आपका गोल है कि भाई मुझे वो गोल अचीव करना है, आप उसकी तरफ निरंतर कंटिन्यूअसली आगे बढ़ते जा रहे होंगे। कोई भी प्रॉब्लम होगी, Untold Concepts हमेशा आपके साथ रहता है। आप किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो, सैनिक स्कूल की कर रहे हो, मिलिट्री स्कूल की कर रहे हो, Rimc की कर रहे हो, जेएनवी की कर रहे हो, सीएचएस की कर रहे हो, इसके अलावा भी तमाम एग्जाम जो कि ऐसे स्कूल हैं जहाँ की आपको एंट्रेंस एग्जाम के थ्रू एडमिशन मिलता है और आपका भी गोल रहता है, आपके अंदर भी ये आग रहती है कि हाँ यार मुझे भी वो एग्जाम को क्रैक करना है और वहाँ जाके मुझे भी स्टडी करनी है। तो Untold Concepts आपके सपोर्ट में रहता है 24/7, राइट। तो अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो आप उसे सब्सक्राइब कर सकते हो, इसका कोई भी चार्ज नहीं होता है। उससे आपको न्यू वीडियोस की नोटिफिकेशन आने लग जाती हैं और जिससे कि आप लोग अपनी प्रिपरेशन को इजीली कर सकते हो। कोई भी आपका डाउट होता है, कोई भी आपका सजेशन होता है, आप हर टाइम बता सकते हो। Untold Concepts हमेशा आपकी सेवा में तत्पर रहता है, आपके सपोर्ट में तत्पर रहता है। ओके, तो चलो हम आज की क्लास को स्टार्ट करते हैं। चलो
हाँ भाई, तो मेक श्योर आप लोगों ने इससे पहले के लेक्चर कंप्लीट कर लिए होंगे। नंबर सिस्टम का एक और लेक्चर, थोड़ी दो तीन बातें और आपको बतानी है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। इससे भी आपके पास क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है, चाहे वो आपका जेएनवी वगैरह उसमें भी क्वेश्चन आता है, ठीक है, मिलिट्री में और सैनिक में भी इसका क्वेश्चन आएगा आएगा। भाई कोई भी यार आपके नाइन्थ लेवल का जो भी एग्जाम होता है, है ना, क्वेश्चन यहाँ से बनता है। तो तीन चीज़ें हम यहाँ पे पढ़ेंगे। एक आपका स्टैंडर्ड फॉर्म हम करने वाले हैं, उसके बाद एक बारी ना मैं आपको रैशनल नंबर बता देता हूँ कि दो नंबर के बीच आपको कैसे रैशनल नंबर फाइंड करना है, उस पर भी आपको जनरली स्कूल में क्वेश्चन पूछा जाता है, तो करवा देते हैं, कंप्लीट हो जाएगा। फिर एक चीज़ और रहेगी हमारे कुछ ना ऐसे आपने इस, इस तरीके से आपने देखे होंगे कि ऐसा लिखा रहता है A two into one B, ठीक है, और यहाँ पे कुछ ऐसा दिया हो गया, दिया जाता है, फिर आपको बोला जाता है कि इसमें ए बी सी की वैल्यू क्या होगी, है ना। तो इस क्वेश्चन को भी हम एक बार ही देख लेंगे, ऐसे क्वेश्चन भी आपसे पूछे जाते हैं। तो सबसे पहले स्टैंडर्ड फॉर्म, स्टैंडर्ड फॉर्म होती क्या है, जो भी आपके बहुत बड़े बड़े नंबर होते हैं जनरली जिन जिनके पीछे जीरो जीरो लगा रहता है, है ना, और जो मतलब बहुत छोटे नंबर होते हैं उनको रिप्रेजेंट करने के लिए हम स्टैंडर्ड फॉर्म को यूज करते हैं। समझ रहे हो बात को? स्टैंडर्ड फॉर्म को हम बड़े बड़े नंबर और छोटे छोटे नंबर को लिखने के लिए, रिप्रेजेंट करने के लिए यूज करते हैं। ओके, इसमें जनरली हम इसको इस तरीके से लिखते हैं a into ten to the power n, इसको हम जनरली इस फॉर्म में लिखते हैं। अब जो ये ए होता है, इस ए की जो वैल्यू होगी वो जीरो से लेकर के नाइन तक होती है, जीरो से लेकर के सॉरी वन से लेकर के नाइन तक होती है, ठीक है।
हो गया। आपने देखा होगा जनरली यहाँ पे ना कुछ पॉइंट लिखा रहता है, जैसे ए इज इक्वल टू यहाँ पे लिखा होगा 1.5, ठीक है, या लिखा होगा 3.5, इस तरीके से। मतलब आपको स्टार्टिंग में, स्टार्टिंग में जो नंबर होगा वो सिंगल डिजिट में होना चाहिए, ठीक है, वो आपका सिंगल डिजिट में होना चाहिए। ये होता है ए का। फिर अगर हम यहाँ पे एन की बात करते हैं, जो यहाँ पे पावर है आपके ten raise to the power of N, N भी आपका यहाँ पे कुछ नंबर होगा वो इंटीजर रहता है, ठीक है, जनरली लिखा रहता है जो ये एन होगा ये इंटीजर होगा। अब आप लोगों ने इंटीजर तो पढ़ ही रखा है कि इंटीजर क्या होता है, वो प्लस वाला नंबर भी हो सकता है एंड माइनस वाला भी हो सकता है, ठीक है। फिर एक बारी मैं आपको और बता देता हूँ कि जो ये 10 होता है, ठीक है, जो ये 10 होता है, इस 10 की जो पावर होती है, ठीक है, पावर को हम यहाँ लिखते हैं, ठीक है। अगर कहीं पे 10 टू द पावर 2 लिखा है, इसकी पावर 3 लिखा है, इसकी पावर 4 लिखा है, इसे हम रेट कैसे करते हैं, 10 raise to the power of 2, 10 raise to the power of 3, या 10 की पावर 2, हिंदी में इसे हम घात कहते हैं, 10 की घात 2, ठीक है। 10 raise to the power 5, 10 raise to the power 7, कुछ भी लिखा हो, इसका मतलब है कि 10 इंटू 10, दो बार यहाँ पे 10 है। 10 यहाँ पे क्यूब लिखा है, इसका मतलब 10 यहाँ पे 3 बार है और वो मल्टीप्लाई हो रहा है, ठीक है। अगर 7 लिखा है, इसका मतलब है 10 यहाँ पे आपका 7 बार है, 2 3, ये हो गया 4, ये हो गया 5, ये हो गया 6, ये हो गया 7, है ना, 1 2 3 4 5 6 7। अब आप इसे मल्टीप्लाई करोगे तो 1 के पीछे हम 7 0 1 2 3 4 5 6 7, 1 2 3 4 5 6 7। अब देखो यार, बार बार अगर मुझे कहीं पे ये नंबर लिखना पड़ेगा तो मुझे थोड़ा अनकंफर्टेबल फील हो रहा है, है ना, <laughs> मैं इसको बार बार नहीं लिख पाऊंगा। और अगर इसकी जगह मैं डायरेक्ट इसको लिख रहा हूँ ten raise to the power seven, तो ये मुझे कंफर्टेबल फील हो रहा है, थोड़ी जल्दी भी लिखा जा रहा है और ईजी वे है रिप्रेजेंट करने का, ठीक है। तो इस तरीके से इनको करने के लिए हम स्टैंडर्ड फॉर्म का यूज करते हैं। ये क्लियर हो गया। फिर अगर मैं इसी को क्या कर दूं, इतनी चीज़ आपको क्लियर हो गई। अगर मैं इसी को क्या कर दूं, यहाँ पे अगर ऐसा लिखा हो, ध्यान से देखने वाला इंपॉर्टेंट है, अगर यहाँ पे ऐसा लिखा हो कि ten raise to the power minus two, तो इसका मतलब है, इसका मतलब है पावर को अगर आपने कभी एक्सपोनेंट अगर आपने पढ़ा होगा, है ना, तो वहाँ पे आपको क्लियर हुआ होगा कि जो पा-, जो एक, जो पावर होती है, जो एक्सपोनेंट होता है, वो हमेशा हमें प्लस में रखना होता है। तो ये ten raise to the power minus two का मतलब क्या है कि ये अपॉन में ऐसा आएगा one upon ten raise to the power two, ठीक है। अगर मैं इसका उल्टा करूंगा, जब मैं आपको एक्सपोनेंट पढ़ाऊंगा वहाँ पे एक लॉ होता है, if a raise to the power minus m, ठीक है, इसे हमें करना होता है one upon a raise to the power m, ठीक है। अब देखो ये यहाँ माइनस था, इसका हमने रेसिप्रोकल कर लिया, प्लस हो गया, पावर प्लस हो गई। अगर कहीं पे ऐसा होगा one upon a raise to the power minus n, अगर मैं इसका रेसिप्रोकल करूंगा तो वन अपॉन ए का रेसिप्रोकल ए अपॉन वन हो जाएगा। वन को हम जनरली अपॉन में लिखते नहीं है, तो ये माइनस एम था नीचे, ऊपर जाके प्लस एम हो गया। समझ रहे हो बात को? तो ये यहाँ पे इसका जो मीनिंग होती है, इसका जो आ, मतलब होता है वो ये होता है, ये आपको समझ आ गया, ठीक है। अब इसका मतलब मैं इसे ऐसे भी तो लिख सकता हूँ ना, one upon ten into ten, ठीक है। बस जहाँ पे माइनस होगा समझ जाना वो सारा अपॉन में चल रहा है, ओके। अगर कहीं पे ऐसा लिखा होगा ten raise to the power minus four, it means one upon ten into ten into ten into ten, ठीक है, वन अपॉन टेन Raise to the power of four. ये यहाँ ऐसा चल रहा है अभी। क्लियर हो गई बात, ये बात आपको क्लियर हो गई। अब हमें इसे रिप्रेजेंट कैसे करना है वो चीज़ को हम समझ लेते हैं। समझ आपको आ रहा होगा, ठीक है, चीज़ बिल्कुल क्लियर क्लियर आपको होनी चाहिए। फर्स्ट क्वेश्चन जैसे मैंने आपको दे दिया, पहले मैं आपको समझाता हूँ। अगर कहीं पे आपको ऐसा लिखा होगा, ठीक है, कि three into ten to the power four, इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है कि सर थ्री इंटू है और टेन यहाँ पे फोर टाइम है, आप उसे मल्टीप्लाई करोगे आपको ये मिल जाएगा, ठीक है। Ten into ten into ten into ten is equal to ten thousand आपको मिल जाएगा। आप इसे मल्टीप्लाई करोगे आपको मिलेगा थर्टी थाउजेंड। बताओ आपको थर्टी थाउजेंड यहाँ पे मिल जाएगा। तो ये इसकी मीनिंग है। इसको हम ऐसे लिख लेते हैं। ऐसा हमने ऐसे क्यों लिखा, क्योंकि यहाँ पे इसे रिप्रेजेंट करना थोड़ी ईजी हो गया, ठीक है। थर्टी थाउजेंड और three into ten to the power four, इसको हम स्टैंडर्ड फॉर्म कहते हैं, ठीक है। इतनी बात आपको क्लियर I. फिर अगर मैंने कहीं पे ऐसा लिखा three point two seven into ten to the power, यहाँ पे मैंने डायरेक्ट ये पावर में बना दिया टेन टू the power three, ठीक है। ये अभी स्टैंडर्ड फॉर्म है, ये स्टैंडर्ड फॉर्म है, इनको हम नॉर्मल अभी मैं आपको बता रहा हूँ। तो इसका क्या मीनिंग होती है, इसकी मीनिंग है थ्री पॉइंट टू सेवन, आप इंटू इसे मल्टीप्लाई करोगे टेन क्यूब है तो एक के पीछे तीन जीरो लगा दो। अब देखो आप अगर इसे मल्टीप्लाई करोगे, आपको पता है आप मल्टीप्लाई करोगे, मैं इसे सीधे ऐसे लिख लूँगा three two seven zero zero zero, three two seven into one, multiply ऐसे करते हो ना, पहले आप पॉइंट को इग्नोर कर रहे थे, सिखाऊंगा ये भी सिंप्लीफिकेशन में, फिर जितनी जीरो है उनको लिख लो पीछे। अब देखो पॉइंट के बाद यहाँ पे कितने डिजिट थे, दो डिजिट थे, यहाँ पे दो डिजिट होने चाहिए, एक डिजिट दो डिजिट, यहाँ पे आप जीरो लगा लोगे और आपको आंसर मिला, क्योंकि पॉइंट के बाद अगर सिर्फ जीरो होते हैं तो उनकी वैल्यू नहीं होती है, हमें मिल जाएगा थ्री टू सेवन जीरो। तो ये आपका इसका फॉर्म है। अगर आपको बोला जाएगा कि भाई इसका क्या कर दो, इसका क्या कर दो, स्टैंडर्ड फॉर्म बना दो, तो फिर आप इसे ऐसा भी लिख सकते हो, ठीक है, आप इसे ऐसा भी लिख सकते हो। इसमें क्या हो जाएगा, देखो इसमें ये ऐसा हो जाता है, अभी हम सीखेंगे कैसे करना है, ठीक है। इतनी बात आपको क्लियर अभी हो गई कि हम इसे ऐसा भी लिख सकते हैं। अब देखो स्टैंडर्ड फॉर्म हमें कैसे लिखनी है। अगर हमें कोई भी नंबर दे दिया, कोई भी नंबर एग्जाम्पल लिख लेता हूँ, मैंने यही लिख लिया, देखो फाइव सेवन टू जीरो मैंने लिख लिया। अब जो ये आपका फाइव सेवन टू जीरो होगा, इसको हमें क्या करना है, स्टैंडर्ड फॉर्म में रिप्रेजेंट करना है। जब हम इसे स्टैंडर्ड फॉर्म में रिप्रेजेंट करेंगे तो आपको इसे इस वाले फॉर्म में लिखना है, जो A into ten to the power N लिखा है यहाँ पे, ओके। तो यहाँ पे ये क्या हो जाएगा, ये हमें यहाँ पे सिंगल नंबर बनाना है, तो मैंने इसको बना लिया यहाँ पे फाइव, ठीक है। अब आपको ध्यान में रखना है, अगर मैंने यहाँ पे फाइव कर लिया तो मैं इसको सिंगल ऐसा नहीं छोड़ दूंगा, इसको मैं अलग से ही लिखूंगा। अलग से कैसे लिखूंगा इसको, उसको हम अलग तो नहीं कर सकते ना, और मैं इसे यहाँ पे मल्टीप्लाई भी नहीं कर सकता हूँ। अगर मैंने five into seven two zero लिख लिया, ये तो मल्टीप्लाई भी नहीं हो रहा है ना, तो वो वो, वो काम भी बिल्कुल गलत हो जाएगा। तो हमें इसको रिप्रेजेंट करने का तरीका क्या करना है, हमेशा ध्यान रखना है जो इसकी फर्स्ट डिजिट होगी, मतलब ये वाले, हाँ इधर से इसको लिख लो और वहाँ पे पॉइंट लगा लो, पॉइंट आपने वहाँ पे लगा लिया, पॉइंट लगा लिया, पीछे जो भी आपके पास है उसे लिख लो सेवन टू जीरो, ये भी आपने लिख लिया। अब इसमें यहाँ पे मल्टीप्लाई कर दो। अब टेन टू the power आपको क्या करना है, आपको पावर में उतनी, मतलब हमें उतने टेन लगाने हैं जितने यहाँ पे हमने पॉइंट के बाद डिजिट बनाए। मतलब सिंगल डिजिट को छोड़ के, एक इस डिजिट को छोड़ के यहाँ पे आपके पास जितने नंबर बनेंगे, जितने डिजिट बचेंगे, उतने टेन की पावर आपको बनानी है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो इसको छोड़ के तीन डिजिट थे तो मैंने टेन की पावर थ्री कर दिया और ये इसका स्टैंडर्ड फॉर्म बन गई five point seven two zero into ten to the power ten का क्यूब। फिर आप देखोगे कि सर पॉइंट के बाद जीरो की वैल्यू नहीं होती है तो मैं उसे छोड़ सकता हूँ, ये हो जाएगा five point seven two into ten cube. कोई दिक्कत है किसी को बताओ, ठीक है, कोई दिक्कत है किसी को बताओ। अगर तुम्हें वेरीफाई करना है, तुम अगर इसे फिर मल्टीप्लाई करोगे, ठीक है, five point seven two into ten का क्यूब आपको पता है ten into ten into ten one thousand हो जाएगा। इसे मल्टीप्लाई करो, ये हो जाएगा फाइव सेवन टू और यहाँ पे तीन जीरो लगा लो। पॉइंट के बाद यहाँ पे ये कितने डिजिट थे, दो डिजिट, यहाँ भी आपने दो डिजिट लगा दी। पॉइंट के बाद अगर सिर्फ जीरो होते हैं तो उनकी वैल्यू नहीं होती और पॉइंट भी हट जाता है, तो ये हो जाएगा फाइव सेवन टू जीरो, जो कि आपको ये नंबर था five seven two zero. Is it clear और नॉट? ये आपको I am sure कि क्लियर हो गया होगा कैसे आपने चाहे ये वाली फॉर्म हो ऐसा लिख लो और चाहे आपको ये वाली फॉर्म हो ऐसा बना लो, बस ये है आपकी स्टैंडर्ड फॉर्म। क्वेश्चन इससे पूछे जाते हैं। ओके, एक और हम यहाँ पे एग्जांपल ले लेते हैं, क्लियर आपको चीज़ हो जाएगी। बस आपको एक डिजिट के बाद पॉइंट लगा लेना है, ठीक है। अब देखो जैसे मैंने आपको ये बोल दिया ऑलरेडी ये पॉइंट में है कि सेवन पॉइंट फोर, इसकी हमें स्टैंडर्ड फॉर्म बनानी है। अब इसकी स्टैंडर्ड फॉर्म क्या हो जाएगी आपको बताना है। आप बोलोगे सर ये ऑलरेडी हम कह सकते हैं स्टैंडर्ड फॉर्म में है, लेकिन स्टैंडर्ड फॉर्म का फॉर्मूला ये है, रिप्रेजेंट करने का वे देख रहे हो ना, A into ten raise to the power of N, represent करने का वे हमेशा ऐसा होना चाहिए टेन वहाँ पे आना ही चाहिए। अब बोलोगे सर यहाँ पे टेन तो है नहीं, ठीक है, तो लगा लो, पॉइंट तो था तो सीधे टेन लगा लो ना, seven point four into ten to the power, sir क्या करूँ, टेन टू the power one नहीं कर सकता, टेन का पावर वन का मतलब टेन, इसे करोगे क्वेश्चन चेंज हो जाएगा। तो हम क्या करेंगे यहाँ पे, हम क्या करेंगे यहाँ पे, क्या करेंगे यहाँ पे, ten raise to the power zero कर लेंगे। एक्सपोनेंट अगर आपने पढ़ा होगा, मैं फिर बोलूँगा नहीं पढ़ा है तो कोई टेंशन नहीं लेनी है। जब मैं आपको लॉ बताऊंगा, एक लॉ होता है एक्सपोनेंट का, if a raise to the power zero it means one. किसी भी नंबर की पावर अगर जीरो होती है उसका आंसर वन आता है, चाहे आपने कहीं पे three raise to the power zero लिखा है उसका आंसर वन आएगा, ठीक है। तो हमने यहाँ पे लिख लिया ten raise to the power zero, seven point four, seven point four है into ten raise to power zero का मतलब वन होता है, सेवन पॉइंट फोर इंटू वन करोगे आपको सेवन पॉइंट फोर ही मिलेगा, ठीक है, क्योंकि वन क्या होता है, वन क्या होता है, मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी होती है, वहाँ भी आपको बताया था, क्लियर आपको हो गया होगा। ओके यस सर, नेक्स्ट देख लो, एक क्वेश्चन और उठा लेते हैं ताकि आपको क्लियर हो जाए। बड़ा क्वेश्चन है four seven three zero zero zero, ठीक है, four seven three zero zero zero, इसे हमें बनाना है। हमने सर कुछ भी नहीं करना है, फोर के बाद पॉइंट लगा लो, फर्स्ट डिजिट जो होगा उसके बाद पॉइंट लगा लो, ठीक है, जो मर्जी है वहाँ पे लिखो, जो मर्जी मतलब जो मर्जी नहीं करना, पहले देख लो, वन टू थ्री फोर फाइव, यहाँ पे एक डिजिट को छोड़ करके जो टोटल जो डिजिट है, ठीक है, उतने हमें टेन की पावर बना लेनी। तो यहाँ पे one two three four five था, तो यहाँ पे मैं क्या कर दूंगा four point seven three zero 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 करना है तो कर लो, into ten to the power five हो जाएगा, ठीक है। अब आपको ये चीज़ पता है कि सर पॉइंट के बाद अगर लास्ट में जीरो होते हैं तो अगर यहाँ पे वन होता तो फिर मैं जीरो को नहीं हटा सकता भाई, ठीक है, लेकिन यहाँ पे वन नहीं है तो आपने उसे हटा लिया, जीरो को हटा लिया, तो क्या हो जाएगा फोर पॉइंट सेवन थ्री हो जाएगा into ten to the power five. ये इसकी स्टैंडर्ड फॉर्म बन गई। बताओ क्लियर है? Four point seven three into ten to the power five. आप इसे मल्टीप्लाई करोगे आपको यही आंसर मिल जाएगा, ठीक है, आपको यही आंसर मिलेगा four seven three triple zero, आपको यही आंसर मिलने वाला है। क्लियर हो गई आपको चीज़? यस सर, क्रिस्टल क्लियर हो गई, हंड्रेड परसेंट क्लियर हो गई। कोई भी क्वेश्चन आएगा इजीली कर लेंगे। एक इसको लिख लो, इसको लिख लो सिक्स है, one two three four five six. इसे अगर आप स्टैंडर्ड फॉर्म में करोगे तो क्या होगा सर, हमने कर लेना है सिक्स पॉइंट, सिक्स पॉइंट लगा लिया, यहाँ पे ये जीरो जीरो लगाने हैं तो लगा लो, पॉइंट के बाद जीरो की वैल्यू होगी नहीं, आप पॉइंट हटा ही दोगे, जीरो हटा ही दोगे, समझ रहे हो ना, ठीक है। तो फिर मैं इंटू क्या कर दूंगा, one two three four five six, ten to the power six कर दूंगा, बस ये आपकी स्टैंडर्ड फॉर्म बन गई। पॉइंट लगाएं तो सिक्स पॉइंट जीरो कर लो, क्या ही दिक्कत है, एक पॉइंट पर कितने भी जीरो लगा लो सेंस उसका सिक्स ही रहने वाला है, ठीक है। ओके नेक्स्ट देखो, आपको अगर ये नंबर दे दिया जीरो पॉइंट जीरो नाइन, ठीक है, जीरो पॉइंट जीरो नाइन, इसे हमें करना है, ध्यान से देखना आप, इसे हमें स्टैंडर्ड फॉर्म में करना है। अब बोलोगे सर यहाँ पे तो ऑलरेडी आपने पॉइंट दे दिया, ये गलत बात है, है ना, कि पॉइंट नहीं देना था। तो इस केस में आपको क्या करना है, सबसे पहले यहाँ से पॉइंट हटा दो। अगर मैं यहाँ से पॉइंट हटाऊंगा तो क्या हो जाएगा, आपको पता है सर यहाँ पे पॉइंट के बाद टोटल कितने डिजिट हैं, दो डिजिट हैं, तो मैं अपॉन में दो जीरो लगा लूंगा, उससे पहले वन लिख लूंगा। अब ये नंबर क्या हो गया, जीरो जीरो नाइन हो गया। आपको पता है सर नंबर से पहले की वैल्यू नहीं होती है, तो ये आपका क्या हो गया, नाइन अपॉन हंड्रेड हो गया। अब हमें इसकी बनानी है स्टैंडर्ड फॉर्म। मैंने आपको एक चीज़ अभी बताई थी, अगर वन अपॉन टेन यहाँ पे ऐसा होगा हंड्रेड, तो मैं इसे क्या लिख सकता हूँ, one upon ten raise to the power two, जितने जीरो होंगे टेन की पावर उतनी हो जाएगी, ठीक है। अब मैं इसे क्या लिख लूँगा, मैं इसे ऊपर ले आऊँगा, ध्यान से देखना, अगर मैं इस टेन स्क्वायर को ऊपर ले गया तो ये क्या बन जाएगा, टेन माइनस टू बन जाएगा, उसका रेसिप्रोकल टेन माइनस टू बन जाएगा। अब ये क्या हो गया, नाइन पॉइंट जीरो करना है तो कर लो, ऐसे लगाने की जरूरत नहीं क्योंकि वहाँ पे नंबर तो कुछ है नहीं। तो ये हो जाएगा आपका nine into ten to the power minus two, ये स्टैंडर्ड फॉर्म बन गई। इसका क्या मतलब है, नाइन इंटू अगर मैं इस पावर को प्लस बनाऊँ ये हो जाएगा, ये हो जाएगा वन अपॉन टेन स्क्वायर, ठीक है। और ये नाइन बन जाए nine upon ten square, nine upon hundred, देख रहे हो ये ऐसे ही बनता जा रहा है। ओके, तो ये है भाई आपकी स्टैंडर्ड फॉर्म। समझ आपको आ गया होगा, कहीं से भी क्वेश्चन होंगे इजीली आप लोग कर लोगे, इजीली आप लोग कर लोगे। स्टैंडर्ड फॉर्म का आपको हंड्रेड परसेंट क्लियर फंडा हो गया होगा। अब एक बारी मैं जो दो चीज़ें आपको छूट गई थी उनको भी बता देता हूँ, फिर आपको चीज़ क्रिस्टल क्लियर हो जाएगी। एक चीज़ थी इसमें आपकी कौन सी, रैशनल नंबर कैसे आपको फाइंड करना है, ठीक है, फाइंड कैसे करना है आपको रैशनल नंबर, ये भी सीख लो। पूरा नंबर सिस्टम मुझे थोड़ी ना सेटिस्फैक्शन नहीं मिल रहा था कि यार सोचा वो दो तीन चीज़ें भी करवा लूँ। इसके बाद आपको एक खतरनाक हंड्रेड क्वेश्चन की सीरीज आएगी, ठीक है, हंड्रेड क्वेश्चन की सीरीज लेके आएंगे आपके साथ क्वेश्चंस की, मज़ा ही आ जाएगा, ठीक है। तो रैशनल नंबर देखा आपको रैशनल नंबर कैसे फाइंड करना है। लेटेस्ट मैंने ना एक एग्जाम्पल ले लिया, एक एग्जाम्पल हम लेते हैं, बहुत छोटा एग्जाम्पल लेते हैं। अगर आपसे क्वेश्चन आता है कि फाइंड रैशनल नंबर, एक ही रैशनल नंबर निकालो, चलो पहले फाइंड अ रैशनल नंबर, कभी कभार डायरेक्ट क्वेश्चन आता है, ठीक है, find a rational number between, between one upon four and one upon three, one upon four and one upon three, इसके बीच का हमें रैशनल नंबर फाइंड करना है। कभी कभार क्वेश्चन आता है कि दो नंबर के बीच में कितने रैशनल नंबर हो सकते हैं, अगर आपको पता है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं पता है तो ध्यान रखना इनफाइनाइट रैशनल नंबर हो सकते हैं, अनगिनत, कितने भी आप दो नंबर के बीच कितने भी आप रैशनल नंबर निकाल सकते हो, ठीक है। यहाँ पे एक बोला है कि एक हमें निकालना है, तो सबसे पहला स्टेप हमें क्या करना होता है, इन दोनों का ना सेम एलसीएम निकालना होता है, मतलब डिनोमिनेटर इनके सेम करने होते हैं, याद रखना। तो फोर और थ्री का आप एलसीएम निकालोगे तो इनका जो एलसीएम आएगा, एलसीएम क्या आएगा, फोर और थ्री का ट्वेल्व आएगा। अब देखो मैंने फोर को कितने से मल्टीप्लाई करा कि ट्वेल्व आया, आप बोलोगे सर मैंने फोर को कितने से मल्टीप्लाई करा ट्वेल्व आया, थ्री से, तो मैं इसके न्यूमरेटर को भी थ्री से मल्टीप्लाई करूँगा। ये चीज़ शायद आपको क्लियर होगी, बाकी मैं ये चीज़ें आप सिंप्लीफिकेशन में ज़बरदस्त तरीके से बताऊँगा हर एक चीज़, ठीक है। फिलहाल के लिए तो समझ तो आ ही रहा होगा। दूसरा नंबर था हम पे वन अपॉन थ्री, मैंने थ्री को कितने से मल्टीप्लाई करा कि एलसीएम ट्वेल्व आया, सर फोर से करा, तो इसके न्यूमरेटर को भी फोर से करना पड़ेगा। अब ये क्या हो जाएगा, थ्री वन जा थ्री अपॉन फोर, ठीक है, और ये क्या हो गया यहाँ पे वन फोर जा फोर, ठीक है, फोर अपॉन फोर हो गया, ठीक है। अब आप बोलोगे सर देखो ये आपके पास नंबर बन गया थ्री अपॉन फोर और ये आपके पास नंबर बन गया four upon four, denominator same हो गई, लेकिन सर इनके बीच में तो हमें कोई नंबर नहीं मिला, ये थ्री अपॉन फोर है, इसके जस्ट बाद फोर है, इनके बीच तो कोई नंबर ही नहीं है, थ्री के बाद तो फोर ही आता है ना। ऐसे केस में हम क्या करना है, जब भी आपको बोला जाए कि आपको कितने नंबर फाइंड करने हैं, आपको कितने नंबर फाइंड करना है, यहाँ पे एक ही नंबर फाइंड करना था तो उसमें वन प्लस कर दो, वन प्लस वन करके आपको क्या मिल गया, टू मिल गया। अब इसको आप टू से मल्टीप्लाई कर दो, इसको टू से मल्टीप्लाई, ठीक है, ये फोर अपॉन फोर था। अगर मैं टू से करूँगा ये हो जाएगा थ्री टू जा सिक्स, ये हो जाएगा कितना फोर टू जा एट, थ्री टू जा सिक्स अपॉन ये हो जाएगा फोर टू जा एट हो गया। इसको भी करूँगा तो ये क्या हो जाएगा फोर इंटू टू और ये क्या हो जाएगा फोर इंटू टू। ये अब यहाँ पे आपका क्या हो गया, ठीक है, ये क्या हो गया फोर टू जा फोर टू जा एट हो गया, सॉरी ये भी फोर टू जा एट, फोर फोर कैसे हो गया, कुछ तो गड़बड़ ऐसे हो गया, ठीक है। ये क्या हो गया आपका, हाँ चाहिए फोर टू जा एट एंड फोर टू जा एट, ठीक है, ये आपका क्या होगा एट अपॉन एट ये आपका हो गया, ठीक है। अब जब अ, एक सेकेंड एक सेकेंड एक सेकेंड, ट्वेल्व हो गया ना, यहाँ पे ट्वेल्व हो गया यार, मैंने फोर कर लिया, sorry guys, sorry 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 sorry, रुको, हाँ फोर थ्री तो ट्वेल्व होता है ना, मैंने फोर क्यों लिखा, ट्वेल्व होता है, यहाँ पे भी फोर थ्री जा ट्वेल्व हो जाएगा, ठीक है। थ्री अपॉइंट ट्वेल्व और फोर अपॉइंट ट्वेल्व के बीच कोई भी नंबर नहीं है, तो यहाँ पे भी ट्वेल्व आएगा, सॉरी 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 सॉरी, यहाँ पे भी ट्वेल्व आएगा और यहाँ पे भी आपका ट्वेल्व आएगा, तो ये कितना हो जाएगा, और ट्वेल्व को भी टू से करूँगा तो ट्वेंटी फोर हो गया, और थोड़ी एलसीएम में मिस्टेक हो गई है, ट्वेल्व को भी टू से करूँगा, ट्वेल्व को भी टू से करूँगा तो यहाँ पे कितना हो जाएगा, ट्वेंटी फोर हो जाएगा, ठीक है। डिनोमिनेटर सेम चल रहे हैं, ये आया आपका सिक्स अपॉइंट ट्वेंटी फोर और ये आया आपका एट अपॉइंट ट्वेंटी फोर। बताओ इनके बीच क्या नंबर है, आप बोलोगे सर सेवन अपॉइंट ट्वेंटी फोर इनके बीच का नंबर है, बस आपका आंसर आ गया। ऐसे आप रैशनल नंबर फाइंड करोगे जब आपसे एक रैशनल नंबर निकालने को बोला जाएगा, यही मेथड फॉलो करो, ठीक है। वैसे एक अगर सिर्फ एक ही पूछा जाए कि एक रैशनल नंबर का ए, मतलब कि किन्हीं दो नंबर के बीच सिर्फ एक ही अगर रैशनल नंबर आपको फाइंड करने को बोला जाए, उसका एक शॉर्टकट मेथड भी होता है, है ना, कि उसको टू से डिवाइड कर दो। जैसे ये था वन अपॉन फोर, उनको प्लस कर दो, दो नंबर को प्लस कर दो, उन्हें टू से डिवाइड कर दो, इसे सॉल्व करोगे आपको वही सेवन अपॉन ट्वेंटी फोर ही मिलेगा, ठीक है। ये सिर्फ उसके लिए है जब आपको दो नंबर के बीच सिर्फ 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 एक ही रैशनल नंबर फाइंड करने को बोला जाए, अदरवाइज जो मैं आप बताऊंगा वही आपको हर जगह फॉलो करना है, ठीक है। इसलिए आप इसे कर भी सकते हो, नहीं भी कर सकते हो। देखो भाई, आपको अगर क्वेश्चन पूछा जाए, ठीक है, कि आपको रैशनल नंबर फाइंड करना है किसके बीच, देखो आपको ना टू रैशनल नंबर फाइंड करना है, क्वेश्चन आएगा कि find two rational number, find two rational number between, find two rational number between, अब मैं आपको माइनस वाला नंबर दे रहा हूँ, minus two upon three and minus four upon five, ठीक है, क्योंकि प्लस वाला तो कर ही लोगे, माइनस वाला करते हैं, minus two upon three and minus four upon five, दो रैशनल नंबर फाइंड करना है। सबसे पहले इसका एलसीएम निकाल दो, ठीक है। थ्री और फाइव का एलसीएम फिफ्टीन आएगा, तो मैंने देखो थ्री के थ्री को किससे मल्टीप्लाई करा, फिफ्टीन आया फाइव से, इस माइनस टू को भी फाइव से करूँगा तो फाइव टू जा टेन, माइनस टेन हो जाएगा, फाइव थ्री जा फिफ्टीन हो जाएगा। फिर तो आपका minus four upon five, five को किससे मल्टीप्लाई करा, फिफ्टीन आया थ्री से, इसके न्यूमरेटर को भी थ्री से करूँगा, माइनस फोर थ्री जा माइनस ट्वेल्व होता है और फाइव थ्री जा आपका फिफ्टीन होता है, ठीक है। अब ध्यान से देखना है यहाँ पे, ये माइनस टेन है, माइनस ट्वेल्व है, माइनस टेन और माइनस ट्वेल्व के बीच कौन सा नंबर बचा, माइनस इलेवन अपॉन फिफ्टीन, ये आ गया। लेकिन सर हमें दो फाइंड करना है, दो फाइंड करना है, ये तो हमें एक ही मिला, दूसरा हम कैसे फाइंड करेंगे, तो मैंने आपको वही बोला है, जब भी आपको यहाँ पे बोला है कि दो फाइंड करो तो दो में वन प्लस कर लो, मतलब हमेशा एक बढ़ा के चलना, तीन हो गया, इस थ्री से आप इनको मल्टीप्लाई करो, ठीक है। ये आया था आपका माइनस टेन अपॉन फिफ्टीन, इसे मल्टीप्लाई करो, टेन थ्री जा कितना हो जाएगा और फिफ्टीन थ्री जा कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा टेन थ्री जा थर्टी, माइनस थर्टी, और ये फिफ्टीन थ्री जा फोर्टी फाइव हो गया, ठीक है। फिर ये जो दूसरा वाला था minus twelve upon fifteen, minus twelve को भी थ्री से मल्टीप्लाई करोगे, फिफ्टीन को भी थ्री से करोगे, ट्वेल्व थ्री जा होता है minus thirty six upon fifteen three जा होता है आपका फोर्टी फाइव। डिनोमिनेटर सेम है, देखो क्या नंबर मिला, minus thirty upon forty five, ए किया, इसके बाद क्या आएगा minus thirty one upon forty five, फिर क्या आएगा minus thirty two upon forty five, फिर क्या आएगा minus thirty three upon forty five, फिर क्या आएगा minus thirty four upon forty five, फिर क्या आएगा minus thirty five upon forty five, और लास्ट में ये तो आपका है minus thirty six upon forty five. इतने सारे नंबर मिल गए। कोई सा भी आप इसमें से लिख सकते हो, आपको सिर्फ दो लिखने हैं, minus thirty one upon forty five, minus thirty two upon forty five आप लोग लिख सकते हो, कुछ भी गलती उसमें नहीं होगी, ठीक है। तो रेशनल नंबर आपको ऐसे फाइंड करना है, कभी कभी आपसे पूछा ही जाता है, ठीक है। तो मैंने बता दिया कैसे आपको करना है। होप यहाँ तक आपको समझ आ गया होगा। आप किसी भी नंबर के बीच का रैशनल नंबर निकाल सकते हो, उसमें आपको कोई भी इशू नहीं होगी। ये अपना होमवर्क लिख लो कि आपको एक क्वेश्चन कर वाला क्वेश्चन कर लेना कि find three rational number between one upon five and one upon two. One upon five और वन अपॉन टू के बीच आपको थ्री रैशनल नंबर फाइंड करना है। इनका एलसीएम निकालो, उनको इक्वल कर लो। यहाँ पे थ्री रैशनल नंबर बोला है तो थ्री प्लस वन कर दो फोर, फोर से मल्टीप्लाई कर दो, उनके बीच जो भी नंबर होंगे आपको मिल जाएंगे, ठीक है। तो ये पूरा फंडा होगा भाई आपका किसका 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 रैशनल नंबर का। होप आपको ये भी क्लियर हो गया होगा। कोई भी नंबर हो वहाँ से आप इजीली निकाल लोगे रैशनल नंबर, ठीक है। अब हम बात करते हैं आपके सामने जो मैंने आपको बोला था कि यार ऐसे आपसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं तो वो आपको इजीली क्लियर होने चाहिए, तो उसको भी एक बार ही देख लो। देखो भाई क्वेश्चन आपसे कैसे पूछे जाते हैं, क्वेश्चन आपके सामने दिया रहता है, जैसे आपको दिया रहता है कि फाइंड, ये ना आपको ऑप्शन से करना है वैसे, ठीक है। Find the value of, find the, बाकी जो आपका जो जो मतलब क्वेश्चन आएंगे हंड्रेड क्वेश्चन का मैं बनाऊंगा, उसमें सारे क्वेश्चन इंक्लूड होंगे, ठीक है। Find the value of A and B, find the value of A and B, A and B की वैल्यू आपको फाइंड करनी है, ए एंड बी इन। आपको दे रखा है यहाँ पे क्या कि बी ए, ये बी है, ये आपका ए है, ठीक है सर। फिर ये आपका यहाँ पे बी है और ये यहाँ पे आपका थ्री है। ये क्या हो रहे हैं, ये आपके मल्टीप्लाई हो रहे हैं, ठीक है। और यहाँ पे आपको जो आंसर दिया है, आंसर दिया है फाइव सेवन ए, ये आपको आंसर दिया है, ठीक है। इतनी बात आपको क्लियर है। इसके ऑप्शन आपको दिए हैं, ए ऑप्शन है कि ए इज इक्वल टू और बी इज इक्वल टू, ठीक है। ए इज इक्वल टू जो आपको दिया है फाइव और बी इज इक्वल टू आपको दिया है टू। जो यहाँ पे आपका बी ऑप्शन है, बी ऑप्शन दिया आपको ए इज इक्वल टू दिया आपको five, B is equal to दिया है आपको थ्री। ऐसे आपको दो ऑप्शन और भी होंगे, ये भी इसको फाइव ही दे रखा है, ऐसे दो ऑप्शन और भी होंगे, उनको मैं लिख नहीं रहा हूँ। तो हमें क्या करना है, हमेशा इनमें सीधे इन वैल्यू को फिट कर दो। यहाँ पे तो सिर्फ ए और बी है, कभी कभार क्वेश्चन में बड़ा क्वेश्चन रहता है तो ए बी होता है, बी बी होता है, है ना। इसी तरीके से आपको डिवीजन का भी पूछा जाता है, ठीक है। इसमें हम क्या करेंगे, देखो ये बी ए था, बी थ्री था, यहाँ पे वैल्यू फिट कर दो। अगर मैं फर्स्ट ऑप्शन को लेके चल रहा हूँ, ए की वैल्यू क्या होगी वहाँ पे और बी की क्या होगी, देखो बी की वैल्यू है वहाँ पे टू, तो मैंने बी की वैल्यू रख दी यहाँ पे टू, और ये फिर ए था, ए की वैल्यू फाइव थी, हो गया ट्वेंटी फाइव। फिर देखो बी की वैल्यू, बी की वैल्यू तो हमने रख रखी है टू, और ए की वैल्यू यहाँ पे तो खैर थ्री है, ये वाला थ्री है अपॉन। फिर यहाँ पे देखो फाइव सेवन ए, ए की वैल्यू फाइव है तो ए की जगह फाइव है और यहाँ सेवन और फाइव है। अब आपको चेक करना है क्या ये मल्टीप्लाई करके ट्वेंटी थ्री और ट्वेंटी फाइव मल्टीप्लाई करके फाइव सेवन फाइव आएगा।
मैं देखो पहले इससे करा, ठीक है, थ्री फाइव आपने करा तो फिफ्टीन का फाइव हो गया, carry one, three two six, six one seven, ठीक है। फिर हमने यहाँ पे क्रॉस कर लिया, टू से करा, टू फाइव टेन का zero, carry one, two two four one five, इसको प्लस करोगे फाइव का five, seven zero seven, five का फाइव, फाइव सेवन फाइव आ गया। इट मीन्स ये आपका बिल्कुल सही था, फर्स्ट वाला ए ऑप्शन सही है। ए की वैल्यू फाइव आएगी, बी की वैल्यू टू आएगी। अगर आप ए की वैल्यू फाइव और बी की वैल्यू फाइव रखोगे तो यहाँ पे फाइव आएगा, यहाँ पे फाइव आएगा। अब आप उसे मल्टीप्लाई करोगे आंसर कुछ और आएगा, ये इस कंडीशन को सेटिस्फाई नहीं करेगा, ठीक है। ऐसे आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है, समझ आपको आ गया होगा। एक दूसरा क्वेश्चन मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है, आपको चीज़ बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर हो जाएगी, फिर कोई दिक्कत कोई दिक्कत कोई दिक्कत आपको नहीं आएगी, ठीक है। क्वेश्चन है आज जैसे आपके सामने एक सब्ट्रैक्शन वाला आंसर क्वेश्चन ले लेते हैं, ठीक है। एक सब्ट्रैक्शन वाला क्वेश्चन हम लोग यहाँ पे ले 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 लेते हैं, ठीक है। जब ऐसा भी रहता है कि ये आपको फोर थ्री ए, ठीक है, देखो ध्यान से देखना, फोर थ्री ए है, ये है आपका B C nine, B C nine है, यहाँ पे माइनस है और ये माइनस करके क्या आपका आंसर आ रहा है टू फोर सेवन, ठीक है। अब आपको भाई इसके कुछ ऑप्शन दिए जाते हैं, जैसे मैं एक ही ऑप्शन यहाँ पे लिख लेता हूँ। ऑप्शन आपको दिया होगा जैसे कि ए इज़ इक्वल टू दिया होगा, ठीक है, बी इज़ इक्वल टू दिया होगा और सी इज़ इक्वल टू दिया होगा। यहाँ पे आपको तीन सिंबल है, ठीक है। तो ये आपका सिक्स वन एट, ऐसे आपको कुछ भी ऑप्शन दिया होगा, मैंने ऑप्शन लिख लिया। आपको बस उनको एक बार फिट कर लो, एक एक करके ऑप्शन को चेक करते जाना। फोर थ्री ए, ए की वैल्यू सिक्स थी, ए की जगह सिक्स लिख ली, बी की वन है, सी की एट है, तो वन एट आगे फिर यहाँ पे नाइन है। अब देखो क्या है, आपको टू फोर सेवन दे रहा है, नहीं दे रहा है, ठीक है। आपने सिक्सटीन, सिक्स में से नाइन माइनस होगा नहीं, सिक्सटीन माइनस नाइन करा सेवन आया, यहाँ पे टू बचा, ट्वेल्व माइनस एट करोगे फोर, यहाँ पे थ्री बचा, थ्री माइनस वन करोगे टू, यस सर सेटिस्फाई है, तो आपका ये ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। ऐसे आपका डिवीजन भी हो सकता है, ऐसे आपका प्लस भी हो सकता है, बस आपको ऑप्शन को फिट करना है, जो ऑप्शन वहाँ पे सेटिस्फाई हो रहा होगा उसको क्लियर कर लो, बाकी कोई भी आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी, ठीक है। तो ये था भाई आपका पूरा फंडा। में तीन चीज़ें आपकी थोड़ी छूट गई थी तो वो भी होप आपको क्लियर अच्छे से हो गई। अब आपको इसमें भी कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी, बाकी सारी चीज़ें ईजी हैं। और जो एक दो क्वेश्चन अगर कुछ छूट गए होंगे जो कि आपको बताने होंगे तो वो जो अभी इसके बाद जो, जो हंड्रेड क्वेश्चन का जो आएगा उसमें सारा वो इंक्लूड हो जाएगा, ज़्यादा आपको परेशान नहीं होना है, ठीक है। बस करते जाओ और अच्छे से चीज़ों को करो, कोई भी दिक्कत होगी बता देना, मज़े से करो, ठीक है। और चैनल को सब्सक्राइब आपने कर लिया होगा, लाइक भी कर ही लिया होगा, बाकी फुल मज़े करो, ओके। मिलते हैं फिर इसके बाद नेक्स्ट क्लास में। Wish you all the very best, be happy. याद रखना जब तक तोड़ोगे नहीं, यस तब तक छोड़ोगे नहीं। Okay guys.